हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं हिना और आप देख रहे हैं HKI kitchen recipe with vlog. तो आज एक बहुत ही ख़ास रेमेडी लेकर आई हूँ मैं आप लोगों के लिए, जो कि है pathri ka ilaj. किडनी का स्टोन जो होता है ना, ये आसानी से निकल जाएगा। बस 7 दिन आपको इसे लेना है, 100% इफ़ेक्टिव है। तो जिन लोगों को पथरी का प्रॉब्लम है ना, kidney Stone है, तो वो लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, 100% इफ़ेक्टिव है, जैसे कि मैं बार बार कह रही हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पे हमें इसे बनाने के लिए लेना है 1 गिलास पानी। इसे हमें रखना है गैस के ऊपर। इसमें हम ऐड करेंगे एक फुल लेमन जूस। तो इसे हमें बॉईल करना है। देखिए अब लेमन जूस हम इसमें ऐड कर रहे हैं। विंटर सीज़न चल रहा है तो सर्दी वगैरह हो सकती है, लेकिन लेमन जूस पथरी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। अब इसे हमें बहुत ही अच्छे से बॉईल करना है। तो 2 से 3 मिनट तक हम इसे अच्छे से बॉईल करेंगे ताकि इसमें जो खटास है, खट्टापन जो है वो कम हो जाए। देखिए 2 से 3 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। तो गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है। अब इसे ग्लास में हम निकाल देंगे। तो देखिए ग्लास में मैंने इसे निकाल दिया है। बहुत ही इजी रेमेडी है, ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही फ़ायदा होगा आप लोगों को। अब इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे, जिसमें सबसे पहले है सेब का सिरका, मतलब एप्पल साइडर विनेगर। देखिए इस तरीके का होता है, कोई भी किराना स्टोर में आप लोगों को आसानी से मिल जाएगा। अगर आपको पथरी है तो एक बॉटल लाकर रखना है आप लोगों को। तो ये इसमें ऐड कर देंगे, पथरी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। 1 टेबल स्पून इसमें ऐड कर देना है। अब नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हमारा है जैतून का तेल, मतलब ऑलिव ऑयल, जो कि पथरी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है ये भी। तो 1 टेबल स्पून इसमें ऐड कर दिया है। इससे पथरी जो है ना टूट कर निकलती है, सॉफ्ट हो जाती है। अब 1 टेबल स्पून हम हनी लेंगे, शहद, वो भी इसमें ऐड कर देंगे। आपको शुगर है तो स्किप कर दीजिए, अगर शुगर नहीं है तो ऐड करना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे और इसे हमें ठंडा होने के बाद ही पीना है। अच्छे से इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। फिर सिप सिप करके जैसे चाय पीते हैं ना, उस तरीके से हमें इसे पीना है। इसे हमें दिन में 3 बार पीना है, सुबह, दोपहर और शाम। इसी तरीके से बनाकर पीना है। ठंडा होने के बाद इसे हम पिएंगे। तो यकीन मानिए 100% गारंटी के साथ 7 दिनों के अंदर आपकी जो पथरी है वो टूट कर सॉफ्ट होकर निकल जाएगी। तो ज़रूर ट्राई कीजिए। और हाँ, अगर आपको इससे फ़ायदा होता है तो कमेंट में एक कमेंट ज़रूर करना है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई और आसान सी रेसिपी या व्लॉग के साथ। तब तक दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।